आपके सामने प्याज ओईल देख लिया आपने पैन में चला गिया है अब इसको हम थोड़ा सा ब्राउन करेंगे अच्छा जी आप लोग मुझे कमेंट्स में बताइए और कौन कौन सी रेसिपी मैं आप लोग के साथ शेर करूँ कुछ आइडियाज दें और मेरे चैनल को लाइक करें सबस्क्राइब करें और शेर करें शेर आप लोग में करते हैं आते हैं देखकर चले जाते हैं और लाइक भी नहीं करते हैं थोड़ा सा हम नए आने वालों को भी प्रमोट करें और साथ ही देखें अब मैं दार चीनी डाल रही हूँ और इस पता डाल रही हूँ उसके अंदर प्यास का कलर चेंज होने तक इसको हम फ्राइ करेंगे यह मैंने चम्मच चलाया है फ्राइ होने तक इंतजार करेंगे आप लोग भी और मैं भी अच्छा जी अब अगली क्लिप में हम क्या देखेंगे प्यास अपने टाइम पर ही होगी आपके और मेरे इंतजार करने से जल्दी तो नहीं होगी फैर दूसरी बाते करते हैं जब तक प्यास होती है, आच्छ, वेशेंज में बच्चों की चिटियां होती है, यह मैंने साथ में गोल लाल मिर्चे डाल दीजिस, आच्छ, बच्चों की चुटियां जब होती है, यह कुछ ऐसा पक जाए, जो कि जटपट हो, देखें ये चीज फटाफट बन जाएगी अभी मैंने काला जीरा इसके इंदर डाल दिया है थोड़ा सा बॉइल अगर चने आपके पास रखे वे हैं तो ये फटाफट उनको डीफ्रोस्ट किया और ये फटाफट बन जाते हैं अच्छा ये नॉर्मल जीरा डाल रही हूं मैं गोल लाल मिर्चे काला जीरा और ये नॉर्मल वाला जीरा ठीक है अब तीनो चारों चीजों को अच्छे से हम तेल में फ्राइ करेंगे कलर चेंज होगा खुश्बू अच्छी सी आने लगेगी फिर हम नेक्स प्रोसीजर पर सब्सक्राइब अपने जाएंगे अपने अच्छा मैं इसमें टेमाटर ने ओश्करूंगी दही डालूंगी आपको अगर टेमाटर के साथ डार बनाना है तो आप वो भी बना सकते ही मैं इस तरीके से बनाती ऑच्छा ये आपको नजर आ रही है स्क्रीन पर दही अब दही कि अंदर मैं मसाले शामिल कर लेती हूं यह जारी है लाल मिर्च अब जाएगी अब जाएगी तो मेरे खियाल में फाल ने हल्डी मैं भी आपके साथ ही देख रही होती हूं यह जी हल्डी चलीग अच्छा हजब biz जरूरत जितना स्पाइसी आप जो खा रहे हैं उतना स्पाइसी बनाईए मैं हम लोग मीडियम स्पाइसी खाना खा रहे होते हैं तो मैं अपने हिसाब से मिर्चे डाल रही हूं अच्छा यह चला गया है नमक नमक जरा सोच समझ के डालिएगा क्योंकि आगे मैं वही अपनी फेवरिट चिकन क्यूब भी आ दनिया है जीरा नहीं है इस बार सिर्फ धनिया है क्योंकि जीरा हम लोगों ने फर्स्ट डाल दिया है अच्छा यह गया है थोड़ा सा गरा मसाला और नेक्स्ट क्या जाएगा अच्छा डायरेक्ट भी आप पतीले में डाल सकते लेकिन मुझे जरा कन्वीनियंट रहता है दही में पहले में मसाले सारे मिला रहती है लास्ट में अभी जो आपने देखा हूं वह गया है चाट मसाला चाट मसाला और नमक यह सारी चीजें और क्यों नमक बैलन्स करके डालिएगा इन सब चीजों में ऐसा ना ओवर सॉल्टी हो जाए अच्छा यह मैंने सब मिक्स कर अच्छा नमक बैलन्स को भी चाट जाएगा उसके बाद नेक्स प्रसीजर देखते हैं अच्छा अब प्यास का कलर मुझे जितना चेह ता वैसा हो गया तो मैंने उसके अंदर फानी डाल दिया ताकह प्याज मजीद कलरना पकड़ेवर्णा हमारा सालन बिल्कुल ब्राउन डग कलरteri हो जाएगा मुझे वैसा कलरने चाहिए इसलिए मैंने तौड़ा पानी डाल दिया है अब मैं नेक्स जिन्स के अंदर डालने लगी हूँ छोले अजब जरूरत आप मसाला भी उसे साब से बनाइए जितने आपको छोले डालने हैं मैंने प्रोसीजर आपको बता दिया है अचा इसको यह बॉइल चोले बॉइल करना सबको आते हैं धाई का मसाला भी इसके अंदर मैं इसी वक्त आड़ कर दूंगी यह फटा फट बन जाता है और अगर उबले वे छोले हो तो यह काम और जल्दी हो जाता है मैं तो यही करती ह है तो जहां मैंने दही आड़ किया है उस स्टेज पे आप लोग टेमार्टर स्लाइस करके आड़ करते हैं पेस्ट बना के यूज करने स्लाइस करने टेमार्टर यह आप पर डिपेंड करता है अचा अब मैंने आपके सामने डाल दी है चिकन क्यूब भी और अब मैं इसको कुरानी वीडियो एंजॉइ ओके अलाफेज